हाय प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और काफ़ी पॉजिटिव माइंड के साथ में आप लोग अपने रिजल्ट का वेट कर रहे होगे। गाइज, मैं हूं Vishal Kumar Jaiswal और स्वागत है आपका अपने चैनल में। गाइज, बच्चों, प्यारे बच्चों, इस वक्त हम समझ रहे हैं कि आप सभी जो CBSE class 10 12th के स्टूडेंट्स हैं, आप सभी इस वक्त बहुत बेचैन होंगे, बहुत बेसब्र होंगे अपने रिज़ल्ट को लेकर के, क्योंकि डेट्स लगातार चेंजेस हो रहे हैं। और अभी मैं आपको कुछ मेजर इंपॉर्टेंट चेंजेस बताऊंगा, ठीक है, पॉइंट्स बताऊंगा कि क्यों डिले हो रहा है, ठीक है, एक्सपेक्टेड डेट क्या हो सकता है, ठीक है, हम लोग सब चीज़ों पर डिस्कस करेंगे। तो आप लोग प्लीज़ वीडियो के अंत तक बने रहिएगा ताकि आप लोग सारे इन्फॉर्मेशन ले लो, ठीक है। एंड मैं आपको ये भी बता दूं गाइस कि आ, हमारे यूट्यूब चैनल के हिस्ट्री में अभी तक के सबसे लंबे लंबे लाइव सेशंस हम ले रहे हैं। हर दिन हम लोग करीब करीब साढ़े सात घंटा आठ घंटा से ऊपर का लाइव सेशंस हम लोग बारी बारी से दो दो घंटा डेढ़ डेढ़ घंटा करके ले रहे हैं। और तमाम सभी आप सभी स्टूडेंट्स को जितने को हम हेल्प कर पा सकते हैं, हम सबको हेल्प करने की कोशिश कर रहे हैं। तो उम्मीद करते हैं कि गाइज कि हमारा गाइडेंस, हमारा साथ आपको कुछ मदद कर पा रहा होगा। तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप पहली बार हमारे चैनल में आए हैं और हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकॉन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन करना, ठीक है, ताकि आपको जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ हैं या लाइव सेशंस हैं उसके इन्फॉर्मेशन आपको आपके स्मार्टफोन पर मिल जाए। देखो गाइज, अभी हो क्या रहा है ये हमें मालूम है कि लगातार जो है वो डेट्स जो है वो चेंजेस हो रहे हैं, ये तो हम सभी जानते हैं। आज भी जो हमने लाइव सेशन लिया था, अभी हम लोग दिन में दो बार लाइव सेशंस कर रहे हैं। एक बार मॉर्निंग में हम लोग कर रहे हैं लगभग ग्यारह बजे और फिर शाम सात बजे, जो कि आज भी होगा, ठीक है। तो मैं आपको पहले ये बता दूं कि अगर आप लाइव सेशंस में आना चाहें तो आप श्योर आप सब्सक्राइब कीजिए, आपको लाइव सेशन के नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। देखो बच्चों, हो क्या रहा है, सीबीएसई के जो रिजल्ट हैं वो बहुत अनएक्सपेक्टेड हो रहे हैं, अभी तक कोई क्लैरिफाई नहीं हो रहा है। लेकिन सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है नोटिस करने का वो ये है कि 25 जून को जब सीबीएसई ने अपना पक्ष रखा था सुप्रीम कोर्ट में, तो उस वक्त सुप्रीम कोर्ट में सीबीएसई के वकील ने उनके तरफ से जो थे उन्होंने ये इन्फॉर्म किया कि जो रिजल्ट के डेट्स हैं वो रिजल्ट के डेट्स जो हैं वो आपका 25 से 15 जुलाई से पहले पहले होंगे। बाई वर्ड यूज हुआ, बाई 15 जुलाई। बाई का मतलब ये हुआ कि जुलाई के पार नहीं जाना चाहिए, ठीक है। और जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि I F जो आईसीएसई जो बोर्ड है या आईएससी जो बोर्ड था है जो, उन्होंने पहले ही कह दिया था कि वो सीबीएसई के फुटप्रिंट्स पे चलेंगे। अब अगर हम इन दो पॉइंट्स को मिलाएं, ठीक है, कि आ, आ, क्या पक्ष रखा सीबीएसई ने सुप्रीम कोर्ट में, ठीक है, और उसको फॉलो किया आईसीएसई बोर्ड ने, और अगर हम गौर करें तो आईसीएसई का रिजल्ट जो है वो अब निकल चुका है परसों ही, राइट। तो इसका मतलब ये हुआ कि आईसीएसई ने भी जो अपना पक्ष रखा था और ये भी कहा था कि वो सीबीएसई की तरह सीबीएसई जो भी, जो भी स्कीम बनाएगी, मार्किंग स्कीम या जो भी रूल्स फॉलो करेंगे उसी में ही वो भी चलेंगे बच्चों के लिए। तो आईसीएसई तो अपना रिजल्ट निकाल चुका है। अब गेंद आती है पाले में सीबीएसई के, ठीक है। लेकिन अब यहाँ कुछ मुद्दे हैं जिसको हमें समझना होगा कि पहला तो मैं आप लोगों को ये बता दूं, बार-बार मुझसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है, बहुत सारे फ़ोन्स आ रहे हैं, बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं, और जैसा मैंने बताया सात सात आठ आठ घंटा का लाइव सेशन हम ले रहे हैं। हमने कोई वीडियोस अभी अपलोड करना एक तरह से छोड़ दिया। ये एक छोटा सा वीडियो बना रहा हूँ मैं ताकि बच्चे जो पूछना चाह रहे थे, जो बच्चे लाइव में नहीं अटेंड कर पा रहे हैं उनके लिए ये बनाने का मैंने सोचा, ठीक है। तो बार बार ये हम लोग बच्चों को मैसेज दे रहे हैं कि अभी हो क्या रहा है। देखो कि ऐसा लग रहा है कि बाई फिफ्टींथ अगर बात को माना जाए तो आज ही हो चुका है बारह, तो बचे हैं सिर्फ तीन दिन और उसमें टेंथ को भी निकालना है। और अभी तक का अगर सीबीएसई का हिस्ट्री को देखा जाए तो क्लास ट्वेल्थ का रिजल्ट जो है वो पहले आता है, उसके एक दो दिन बाद में आता है क्लास टेंथ का। तो अभी मुझे दो चीज़ें लग रही हैं जो मैं आप लोगों से शेयर करना चाहूँगा कि एक तो ऐसा लग रहा है कि जैसे आईसीएसई बोर्ड ने एक ही साथ में दोनों का निकाला, एक तो वो हो सकता है, मतलब हालांकि वो थोड़ा सा मुश्किल चीज़ है, मैंने सुबह भी ये बताया था कि वो मुश्किल चीज़ है। क्यों? क्योंकि सीबीएसई के जो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं वो थर्टी लैक्स हैं, उसके ऊपर नीचे भी कुछ हो सकते हैं, लेकिन मोर और लेस की थर्टी लैक्स स्टूडेंट्स ने इस बार एग्जाम दिया है। तो तीस लाख का अगर स्टूडेंट्स का अगर एग्जाम का रिजल्ट एक झटके में निकाल दिया जाए तो इसका बहुत बड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट मिल सकता है। जो नेट है वो पूरी तरह से क्रैश हो जाएगा। अभी भी साइबर, अभी भी कितने बच्चे मुझे कॉल कर रहे हैं कि सर जो रिजल्ट, जो सीबीएसई का वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट है, वो खुल ही नहीं रहा है। तो मतलब दिक्कतें सामने आ सकती हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अब <coughs> अब एक और पॉइंट है, अगर आप लोगों ने नोटिस किया हो तो सीबीएसई ने इस बार फैसला लिया है और वही आईसीएसई ने भी किया है कि डिजी लॉकर का यूज़ किया जा रहा है। डिजी लॉकर का यूज़ क्या किया जा रहा है, आ, मैंने आप लोगों से वादा किया था, सॉरी मैं अभी तक डिजी लॉकर के ऊपर मैं आप लोगों के लिए कोई ऐप नहीं बना, आ, कोई अभी तक वीडियो नहीं बना पाया हूँ। मोस्ट प्रोबेबली मैं कल आप लोगों को एक वीडियो दे दूंगा कि आप डिजी लॉकर में किस तरह से सब कुछ काम कर सकते हैं। तो डिजी लॉकर का सीबीएसई ने कहा है वो यूज़ करेंगे for giving the marksheets और पासिंग सर्टिफिकेट, अदर शब्दों में कहा जाए तो रिजल्ट। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ऐसा भी हो सकता है कि सीबीएसई ने अभी एसएमएस भेजा है बच्चों के पास में, जो, जो नंबर, जो उनके फ़ोन नंबर्स जो उनके पास में थे वो उसमें उन्होंने एसएमएस भेजना शुरू किया है, ठीक है। तो कहीं ऐसा मुझे लग रहा है कि हो सकता है कि क्योंकि कोविड नाइन्टीन का मामला है इस वक्त, कोरोना वायरस का मामला है, आ, सरकार खुद अपील कर रही है कि बिना काम घर से बाहर ना निकलें, तो हो सकता है कि रिजल्ट जो है बच्चों के स्मार्टफोन पे ही आ जाए। और प्लस डिजी लॉकर का एक फ़ायदा ये होगा कि digitally signed, digitally signed marksheets, passing certificate वगैरह जितना भी चीज़ है वो उनको बच्चों को उनके स्मार्टफोन पे अवेलेबल हो जाएगा। तो एक तो ये चीज़ हो सकता है, ठीक है। लेकिन फिर भी अगर अभी का देखा जाए रुख, तो मुझे ऐसा लगता है कि रिजल्ट जो क्लास ट्वेल्थ का है वो आ सकता है कल परसों, यानी कि मंडे थर्टीन्थ को आ सकता है, ठीक है। कल बहुत ज़्यादा चांसेस हो सकते हैं, हो सकता है सीबीएसई नोटिफिकेशन नहीं दे, डायरेक्ट निकाल दे, ये हो सकता है, ठीक है। थर्टीन्थ, अगर थर्टीन नहीं हुआ तो फोर्टीन तो रखा हुआ है, और फिफ्टींथ तो हम लोग टेंथ क्लास का लेके ही चल रहे थे। क्लास टेंथ जो है रिजल्ट वो फिफ्टींथ को तो मान के चल रहे हैं। अब ऐसा तो बिल्कुल से कहीं से भी दिखता हुआ नज़र नहीं आ रहा है कि फिफ्टींथ के और बाहर जा सकता है। हालांकि एक एक और मैसेज उड़ता हुआ आ रहा है, आ, कुछ अगर ऑफिशियल न्यूज़ में ध्यान दिया जाए, कुछ न्यूज़पेपर्स में अगर हम ध्यान दें तो एक चीज़ आ रहा है कि ऑफिशियल्स अब सीबीएसई के ऑफिशियल्स अब ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि आ, हमने कोई डेट नहीं दिया, लेकिन डेट तो दिया है आपने, डेट दिया है, फिफ्टीन जुलाई डेट दिया है, सुप्रीम कोर्ट में दिया है, ठीक है, कि हम उस समय तक पब्लिश करेंगे। अच्छा, अब एक बहुत बड़ा मेजर क्वेश्चन है बच्चों का कि सर डिले क्यों हो रहा है। तो देखो, डिले होने का बहुत बड़ा मुद्दा ये है, मेन रीज़न ये है कि जब सीबीएसई के वकील से सुप्रीम कोर्ट ने पूछा था कि आप अपना बताइए कि मार्किंग स्कीम क्या रहेगा, तो मार्किंग स्कीम जो बताया गया वो बहुत टेढ़ा था। टेढ़ा इन द सेंस कि देखो, अलग अलग तरह के बच्चों का प्रॉब्लम्स अलग अलग था। कुछ बच्चे ऐसे थे पूरे ऑल ओवर इंडिया में स्टूडेंट्स जो अपीयर हुए CBSE class 10 ट्वेल्थ में, कुछ बच्चे ऐसे थे, बहुत सारे बच्चे ऐसे थे जो कि जिन्होंने एक पेपर एक पेपर दिया, ठीक है, दो पेपर दिया, बाद बाकी छूट गए या वो खुद बीमार पड़ गए, ठीक है। कुछ बच्चों का केस ऐसा था कि जिसमें उन्होंने तीन ही पेपर का एग्जाम दिया, बाद बाकी छूट गए। कुछ बच्चों का एग्जाम ऐसा था कि तीन से ज़्यादा दिए थे, बाद बाकी छूट गए। तो इन सब के लिए मार्किंग स्कीम बनाने में सीबीएसई को थोड़ा टाइम लगा और मार्किंग स्कीम बना करके सीबीएसई के सामने में पेश किया गया, सीबीएसई सॉरी सुप्रीम कोर्ट के सामने में पेश किया गया और सुप्रीम कोर्ट ने उसे अपनी रजामंदी भी दी, ठीक है। और वही मार्किंग स्कीम या असेसमेंट स्कीम जो है वो इस वक्त लागू है आप लोगों पर, सभी बच्चों पर, ठीक है। यहाँ मैं आप लोगों को ये बता दूं कि कॉपी काफ़ी अच्छी सुनने में आ रही है, चेक हुई है, लीनियंट वे में चेक हुआ है, ठीक है। तो इसके लिए चिंता नहीं करना है, रिजल्ट अच्छा, बहुत अच्छा आने का उम्मीद है। फ्लाइंग कलर्स के साथ में आप सभी बच्चे निकलोगे, बहुत अच्छे मार्क्स के साथ में निकलोगे, ठीक है, उसके लिए कोई चिंता नहीं करना है। लेकिन डिले होने का एक रीज़न यही है कि ये जो अलग अलग जो केसेज हैं उसको संभालना आसान चीज़ नहीं है। शायद जो कुछ लेट हो रहा है वो सारा कुछ लेट होता हुआ इसी का दिख रहा है, ठीक है। तो जैसा कि गाइज आप लोगों को पता है, हम आपके लिए ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन लेकर आते हैं, तो आप हमसे जुड़ सकते हैं अगर आपको सही लगता है तो, सिर्फ तो, क्योंकि यहाँ पे हम सिर्फ और सिर्फ ऑथेंटिसिटी की बात कर सकते हैं। इसके अलावा हम नाचना कूदना गाना फिरना हम ये सब नहीं कर सकते। फेक न्यूज़ हमारे चैनल में बिल्कुल नहीं होता है। आप हमारे अदर जो चैनल्स हैं उसके लिंक आप देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में है, आप उनको भी विजिट कर सकते हैं। पसंद आए तो उन्हें भी सब्सक्राइब जरूर करें। तो गाइज़ अभी के लिए सिर्फ इतना, और पल पल हम आपके साथ बने हुए हैं, ठीक है। दिन में हम दो तीन बार लाइव हो रहे हैं और पूरा एक एक वन टू वन एक एक बच्चे का हम क्वेश्चन का जवाब देने का कोशिश कर रहे हैं। दिन में सात आठ घंटा का मुझे नहीं लगता है कि अभी किसी भी यूट्यूब चैनल ने इस तरह का बीड़ा उठाया है कि वन टू वन एक तरह से काउंसलिंग ही हो रहा है, ठीक है। तो ये हमारे तरफ से एक छोटी सी कोशिश है आप सभी छोटे भाई बहनों के लिए, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि इससे आपको बेनिफिट मिल रहा है, तो आप लोग चिंता बिल्कुल नहीं करोगे, अच्छे से तैयार रहो, पॉजिटिव रहो, एकदम एनर्जेटिक रहो, ठीक है। और अगर आपको सही लगता है, अच्छा लगता है तो आप हमसे जुड़ सकते हैं। हमसे जुड़ने के लिए हमें सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए ताकि कोई इंपॉर्टेंट वीडियोस मिस नहीं हो, लाइव सेशंस मिस नहीं हो, ठीक है। हम सुबह इस वक्त दो बार लाइव तो आ ही रहे हैं, एक बार ग्यारह बजे और एक बार आ, शाम सात बजे, ठीक है। और एक और बात मैं आपको बता दूं कि जिस दिन भी रिजल्ट निकलेगा, जैसे हम लोग आईसीएसई बोर्ड वाले अपने सारे बच्चों के साथ में थे, हम जब तक आप लोग चाहेंगे तब तक हम लाइव रहेंगे, चाहे जितना घंटा लगे, ठीक है। So this is all from my side. This is Vishal Kumar Jaiswal signing off. Please stay calm, stay safe, stay healthy and most important be happy. जय हिंद, जय भारत।